एक गांव में किशोर नाम का लड़का रहता था। पढ़ाई में वह सबसे अधिक होशियार लड़का था। माँ बाप और टीचर का सम्मान करता था, उनकी बातें मानता था, वक्त पर अभ्यास करता था। एक बार क्लास में टीचर ने पर्यावरण के विषय में पढ़ाया। सभी बच्चों को इस साल पेड़ लगाने के लिए सूचित किया और कहा, पेड़ ही हमारा जीवन है। पेड़ है तो पानी है, पानी है तो ज़मीन है, ज़मीन है तो अन्न है। पेड़ के कारण फल फूल मिलते हैं। पेड़ों से प्रदूषण और उष्णता कम होती है और सबसे महत्वपूर्ण यह है, पेड़ हमें ऑक्सीजन और आरोग्य देते हैं। इस बात से किशोर काफ़ी प्रभावित हो गया। उसने ठान ली कि इस बार वह सबसे अधिक पेड़ लगाएगा। उसने जामुन, आम, नीम, बरगद ऐसे पेड़ों के बीज इकट्ठा किए। अच्छी बारिश होने पर उसने वह सारे बीज अपने खेत और नदी किनारे लगाए। इस काम में किशोर की दादी ने भी सहयोग दिया। बीज में से नन्हे नन्हे पेड़ बढ़ने लगे। उन छोटे छोटे पेड़ों की फोटो उसने अपनी मोबाइल में उतार ली और अपने टीचर को दिखाई। स्कूल के टीचरों ने उसका अभिनंदन करते हुए शाबाशी दी। इस बात से वह अधिक प्रभावित हो गया। बारिश खत्म हो गई। स्कूल छूटने पर वह सबसे पहले अपने पेड़ों से मिलने जाता था। जाते वक्त पानी साथ ले जाता और सबको दे देता। धीरे धीरे पेड़ उभरने लगे। उनके हरे भरे पत्तों को देखकर उसके मन में भी हरियाली छा जाती। वह अधिक प्रसन्न हो जाता। पेड़ों के संपर्क में आने से और उनकी सेवा से वह हर्षोल्लासित हो जाता। उसका मन और ध्यान एक चित्त रहने लगा। धूप का मौसम आने पर परीक्षा होते ही स्कूल को छुट्टी लग गई। अब वह रोज़ सुबह शाम पेड़ों के पास टहलने जाता, उन्हें पानी देता था। मई का महीना था। दिन भर तेज धूप लगी रहती थी। कठिन और तेज उष्णता की लहरों की वजह से बाहर ना निकले ऐसे न्यूज़ टीवी पर और अखबारों में रोज़ आने लगे थे। लेकिन एक दिन वह पेड़ों को पानी देने चला गया तो उसके पैरों की ज़मीन सरक गई। वह हक्का बक्का हो गया। जो पेड़ कल तक हरे भरे थे वह जल चुके थे, सूख गए थे। यह दृश्य देखकर वह दुखी हो गया। साल भर जिन्हें पानी दिया वह पेड़ आज अचानक नष्ट हो गए। वह रोते रोते घर आया और दादी से पूछने लगा, दादी मेरे पेड़ मर गए हैं, बताओ वह क्यों मरे?
दादी ने उसे समझाते हुए कहा, बेटा किशोर, पेड़ भी हमारी तरह होते हैं, उन्हें भी धूप लगती है और वह तो तुम्हारी तरह नन्हे नन्हे छोटे छोटे पेड़ थे, ज़्यादा धूप लगने से वह मर गए। किशोर ने कहा, दादी, अगर छोटे पेड़ धूप से मरते हैं तो अब हम पेड़ नहीं लगाएंगे। तब दादी ने उसके बालों से हाथ सहराते हुए कहा, नहीं बच्चे, ऐसा नहीं कहते, हमें फिर से प्रयास करना चाहिए। अगर पेड़ नहीं लगाएंगे तो धूप और तेज हो जाएगी और आने वाले समय में बीज से ही वृक्ष उभरेगा नहीं। बड़ी कठिन परिस्थिति आने वाले समय में होगी, इसलिए तुम बार बार प्रयास करना और पेड़ लगाना। अगर तुम जिद पर डटे रहे तो प्रकृति भी तुम्हारा साथ देगी, तब पेड़ नहीं मरेंगे। दादी की बात सुनकर किशोर में फिर से ऊर्जा सम्मिलित हुई और उसने ठान ली कि वह पेड़ तो लगाएगा ही, लेकिन पेड़ों को मरने नहीं देगा। इसलिए उसने पेड़ लगाते वक्त उन्हें छांव की व्यवस्था कर दी। अब किशोर के लगाए हुए पेड़ नहीं मरते। बच्चों, यह कहानी आपको कैसी लगी? आप सभी को विनती है, आप सब कम से कम एक पेड़ लगाए, प्रकृति को बचाए। अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को यह वीडियो शेयर करें। धन्यवाद।